तो चलो प्यारे बच्चों, इस ये ऑब्जेक्टिव फर्स्ट का एक लास्ट क्वेश्चन है एस सी वर्मा का, तो इसको हम लोग ट्राई करते हैं, सॉल्व करते हैं। Theta denote the angular displacement of a simple pendulum oscillating in a vertical plane. If the mass of the bob is m, then tension in string mg cos theta. तो mg cos theta tension है, तो वो पूछ रहे हैं कहाँ पर होगा भाई ये टेंशन, ठीक है। एक theta angular displacement हो चुका है, ठीक है, और बॉब का मास m है, तो mg जो टेंशन है वो है mg cos theta. अब ये कह रहे हैं कि ये कहाँ पर होगा, मीन पोजीशन पे, इस लोएस्ट पॉइंट पे होगा, एक्सट्रीम पोजीशन पे होगा, कभी नहीं होगा, हमेशा होगा ये। तो ये काम करते हैं, सबसे आसान तरीका है, जनरल इक्वेशन लिख देते हैं टेंशन का। मान लेते हैं कभी बॉब यहाँ पर है, तो अगर ये बॉब यहाँ पर है तो ये वर्टिकल से एंगल प्यारे बच्चों थीटा होगा, ठीक है। ग्राउंड से फोर्स का मतलब होता है ग्राउंड से ही फोर्स, तो ग्राउंड से जब मैं देखूंगा तो इस पे mg नीचे लगेगा और टेंशन T ऊपर लगेगा, ठीक है ना, ये टेंशन T ऊपर लगेगा। तो ये वाली जो लाइन है, अब मुझे किसको रिजॉल्व करना पड़ेगा, ये सर्कल का सेंटर वो है, तो मुझे mg को रिजॉल्व करना ही पड़ेगा क्योंकि मैं सेंट्रीपिटल का इक्वेशन लिखना चाहता हूँ। तो मैं mg का एक कंपोनेंट करूँगा जो कि अगर ये थीटा है तो ये भी थीटा है, तो mg का एक कंपोनेंट स्ट्रिंग से दूर जाएगा, सेंटर से अवे, जिसका मैं नाम रखता हूँ mg cos theta, और एक कंपोनेंट इधर आएगा जो जिसका नाम मैं रखता हूँ mg sin theta. तो mg sin theta इसको इधर लाएगा, और मान लेते हैं टेंजेंशियल वेलोसिटी भी इधर है। तो जनरल इक्वेशन अगर मैं लिखूं, जनरल इक्वेशन किसी भी पॉइंट पे टेंशन का, tension at any point, at any point, किसी भी पॉइंट का अगर मैं टेंशन लिखूं तो सिंपल सी बात है, देखो इस पॉइंट पे लिखोगे तो T minus M G cos theta is equal to centripetal force M V square over length L, ठीक है। ये जिस पॉइंट की वेलोसिटी रखोगे, ठीक है, उस पॉइंट पे टेंशन आ जाएगा, ठीक है, या जिस पॉइंट का थीटा रखोगे उस पॉइंट का अपने आप टेंशन निकल के आ जाएगा। तो अगर mg, अगर टेंशन को mg cos theta zero होना है तो ये जो पॉइंट है उसको वेलोसिटी जीरो होनी पड़ेगी, मतलब इसको एक्सट्रीम पॉइंट होना पड़ेगा, एक्सट्रीम पॉइंट एग्जिस्ट करना पड़ेगा, तभी जाके वेलोसिटी जीरो होती है। तो अगर वेलोसिटी जीरो होगा तो टेंशन की value minus M G cos theta is equal to zero, मतलब टेंशन की वैल्यू आ जाएगी एम जी कॉस थीटा। तो ये सेंट्रीपिटल के इक्वेशन से आप बड़े आराम से कर दिए। किसी लोएस्ट पॉइंट पे लिखना है तो लोएस्ट पॉइंट पे वेलोसिटी भी इधर है, टेंशन इधर है और एम जी नीचे है, तो tension minus M G is equal to M V square over R. अब एनर्जी कंजर्वेशन से भी निकाल के रख दोगे तो टेंशन पता चल जाएगा इस पॉइंट पे। तो एक्सट्रीम पॉइंट पे निकालना आसान था और यहाँ से मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व करानी पड़ेगी और तब निकाल के किसी दूसरे क्वेश्चन में हम एनालिसिस करेंगे। अभी इसको यहीं रहने देते हैं। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। तो thanks for watching this video. मतलब हमारा, सी ऑप्शन सही है, एक एक्सट्रीम पॉइंट।